Hello everyone, welcome to Vedemy. एक बार फिर से स्वागत है आपका Vedemy के यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में जुड़ा हूं मैं आपसे Two Paper Combination के बारे में बात करने के लिए GATE एग्जाम के लिए। अभी कुछ दिन पहले ही, अ, कई बच्चों को ईमेल आया है Two Paper Combination से रिलेटेड कि Two Paper Combination में कुछ नए सब्जेक्ट्स भी ऐड हुए हैं। अगर आप चाहें तो ग्यारह से सितंबर, सत्रह सितंबर में वो नए सब्जेक्ट ऑप्ट कर सकते हैं। तो उसी, अ, टॉपिक में आज बात करूँ। सबसे पहले जान लेते हैं Two Paper Combination क्या है। सो GATE 2021 से लाइक जब लास्ट टाइम आईआईटी बॉम्बे ने GATE कंडक्ट किया था 2021 में, तो उन्होंने ऑप्शन दिया था कि आप एक पेपर के साथ दो दूसरा पेपर भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। लाइक जो बच्चे एक्सेल के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो साथ साथ वो दूसरे सब्जेक्ट्स लाइक बीटी और ईवाई इकोलॉजी एंड इवोल्यूशन का पेपर भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ जो बीटी के स्टूडेंट्स हैं अगर वो अपना पेपर वन बीटी फिल कर रहे हैं तो उन चाहे तो एक्सेल और बायोमेडिकल में भी अपेयर कर सकते हैं। इस बात का ध्यान रखें, ये टोटली ऑप्शनल है, कोई नेसेसरी नहीं। लाइक अगर आप चाहे पेपर वन अटेम्प्ट करना है तो आप एक ही पेपर अटेम्प्ट करिए, अगर आप चाहे तो पेपर टू ऐड कर सकते हैं। उसमें कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं कि आपको दोनों पेपर में एग्जाम देना ही पड़ेगा। आपकी मर्जी है, चाहे आप एक पेपर लें चाहे दो पेपर लें, आप चाहे आपकी मर्जी है कि एक्सेल लें बीटी लें। सो दो पेपर कॉम्बिनेशन का पूरा मतलब यही है कि अगर आप आप एक्सेल के साथ साथ बीटी में भी अपेयर कर सकते हैं और चाहे तो इकोलॉजी और इवोल्यूशन में भी अपेयर कर सकते हैं। अब रिसेंटमेंट ये कहता है कि अब कुछ नए पेपर भी आ गए हैं Two Paper Combination में। लाइक जो जो पेपर वन जिनके पास जो दे रहे थे उनके उसके साथ वो, वो और भी पेपर्स में अटेम्प्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर टेब उन्होंने दो टेबल ऐड किए तो दो, दोनों टेबल कंफ्यूज मत होइएगा। टेबल वन पहले से ही है और टेबल टू उसका एक्सटेंडेड वर्जन है, ठीक है। तो उसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि टेबल वन में जो पेपर्स दिए गए हैं वो पहले से रहेंगे, साथ साथ टेबल टू में और एडिशन हुए हैं। लाइक कि जैसे एक्सेल की बात करें, सो एक्सेल के स्टूडेंट्स पहले बीटी, बीटी, केमिस्ट्री और इकोलॉजी एंड इवोल्यूशन में पेयर कर सकते हैं। अब उनके पास और ऑप्शंस दिए गए हैं टेबल टू में। टेबल टू टेबल वन का ही एडिशन है, ये नहीं कि टेबल उनको गायब कर दिया गया है, टेबल में जो सब्जेक्ट उनको गायब कर दिया गया है। सो टेबल वन में और सब्जेक्ट्स ऐड कर दिए गए हैं। अगर आप यहाँ पे देखें C H chemical engineering, electrical engineering और फिजिक्स। सो एक्सेल के स्टूडेंट्स अब टोटल छह पेपर ऑप्ट कर सकते हैं पेपर टू में। कौन कौन से? BT, chemistry, ecology evolution, chemical engineering, electrical engineering, physics. अब इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग यहाँ पे देने का कोई मतलब तो हमें समझ नहीं आया, लेकिन आप चाहे तो ऑप्ट कर सकते हैं। तो इस कंफ्यूज मत होइए कि टेबल वन को गायब कर दिया गया। टेबल वन टेबल टू का एक्सटेंडेड वर्जन है। सो अब बी एक्सेल के स्टूडेंट्स अब टोटल छह पेपर में अपेयर सेकेंड पेपर ले सकते हैं। कौन कौन से? बीटी, chemistry, ecology evolution, chemical engineering, electrical engineering, physics. ठीक है, तो अगर आपने एक्सेल ऐसा पेपर वन लिया है, क्या एक्सेल अगर आपने ऐसा पेपर वन लिया है तो आप टोटल छह सब्जेक्ट्स में पेपर टू ले सकते हैं। इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि पेपर टू लेना बिल्कुल पूरा ऑप्शनल है, ये कोई नेसेसरी नहीं है। जी हाँ, अगर आप चाहे तभी एक्सेल पेपर टू ले सकते हैं। और इस बात का ध्यान रखिएगा जितना कि पेपर टू लेने पे जितना पेपर वन का फीस है उतना ही पेपर टू का भी लगेगा। लाइक अगर 1800 पेपर वन, वन फिल करने के लिए आपने लिया है तो पेपर टू का भी उतना ही फीस लगेगा। और इस बात का भी ध्यान रखिएगा, जो जिन्होंने पहली फॉर्म भरा था उन्होंने दो पेपर ले लिया है, लाइक एक्सेल वालों ने बीटी पेपर ले लिया है, तो आप सेकंड पेपर चेंज भी कर सकते हैं। लाइक अगर आपको बीटी नहीं लेना है तो बाकी बचे हुए पांच में से पेपर टू ले सकते हैं। और बात कर लीजिए बीटी स्टूडेंट्स की, तो पहले बीटी स्टूडेंट्स के पास ऑप्शन था बायोमेडिकल का और एक्सेल का। किसका किसका? बायोमेडिकल और एक्सेल का। अब उनके पास और ऑप्शन ऐड हुए हैं। टेबल टू में जाइएगा आप, देख सकते हैं आपके पास अब बायो बायोटेक्नोलॉजी वाले students chemical engineering, environmental engineering और इकोलॉजी एवोल्यूशन भी पेपर दे सकते हैं। तो अब बीटी स्टूडेंट्स के लिए कितने पेपर हो गए? पेपर टू के ऑप्शन के लिए पांच पेपर। कौन कौन से? Excel, biomedical, chemical engineering, environmental science engineering and ecology and evolution. ठीक है, तो एक्सेल वालों के पास पेपर टू के पेपर टू में कितने ऑप्शन है? छह ऑप्शंस, और बीटी वालों के पास पांच ऑप्शंस। तो इस बात से बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा कि होइएगा कि जो पुराने पेपर्स वो हट गए क्या? नहीं, वो पुराने ऑप्शंस नहीं हटे। टेबल टू जस्ट उसका एक्सटेंडेड वर्जन ऐड किया गया है। तो आपके पास टोटल जो कॉम्बिनेशन होगा टेबल वन प्लस टेबल टू। तो इस बात से बिल्कुल मत घबराइए कि लाइक कि एक्सेल वालों के पास पहले बीटी का ऑप्शन चला गया क्या? नहीं, नहीं गया है। आपके पास वो ऑप्शन है, कुछ और भी ऑप्शन ऐड किए गए हैं। Table one two, table two, table one and two, table two दोनों ऐड करके आपके पास ऑप्शंस मिलेंगे। एक बार मैं फिर बता दे रहा हूं, आपके पास एक्सेल जितने भी एक्सेल के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पेपर वन अपना पेपर वन अपना एक्सेल वन लिया है, पेपर वन एक्सेल लिया, तो पेपर टू के लिए अब क्या क्या उनके पास ऑप्शंस हैं? Biotechnology, ecology evolution, chemistry, chemical engineering, electrical engineering and physics. तो एक्सेल जिन्होंने पेपर वन ऑप्ट किया है उनके पास पेपर टू के लिए टोटल छह कॉम्बिनेशन है। और जिन्होंने पेपर वन अपना बीटी ऑप्ट किया है, उनके पास पांच कॉम्बिनेशन है, Excel, biomedical, chemical engineering, environmental science and engineering and ecology evolution. तो अब आपकी मर्जी है, अगर आपको पेपर टू भी चाहिए तो आप कल लास्ट डेट है इसकी, लाइक ग्यारह सत्रह आप चेंज कर सकते हैं, कल लास्ट डेट है इसकी। सो, अगर आपको पेपर टू चाहिए तो जाके उसको ऐड कर लीजिए। सो होप कि अब कंफ्यूजन क्लियर हो जाए, हो गया होगा। अगर अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और प्रोबेबल ऑप्शन बता दूं कि जो एक्सेल वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बीटी या इकोलॉजी एवोल्यूशन ही ऑप्ट करना सही रहेगा, और बीटी वालों के लिए एक्सेल सब्जेक्ट या environmental engineering, chemical engineering opt करना सही रहेगा। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर, अगर अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो जरूर बताइएगा। Thank you and bye.